गरली के नहरन पुखर में एक सबजी विक्रेता को आधा दर्जन युबकों ने पीट-पीट कर अध्मरा कर डाला। इस जानलेवा हमले में दुकानदार की टांगो और बाजू पर गहरी चोटे लगी हैं। हुआ यह की स्थानिय दुकानदार ने एक बाइक सबार युबक को पटाखेदार तेज हॉन बजाने से रोका। इस पर बाइक सबार युबक अपने आपे से बाहर हो गया और उसने अपने 5-6 साथियों को बुला लिया। तेजधार हत्यारों से लेस इन युबकों ने दुकानदार को दुकान के अंदर ही पीटना शुरू कर दिया। पीडित का कहना है कि इन गुंडा तत्पों ने उसकी दुकान में भी काफी तोड़ फोड़ की और सारी सबजी और 63,000 कैश से भरा गला भी तोड़ कर सड़क पर फैंक दिया। देहरा पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। फिलाल आरोपी पुलिस की पकट से बाहर हैं। पांच लड़के अंजान है और एक आईट एका है। छे लड़के हैं और दो बाइक पे थे। और पांच ने हमला किया और एक तमाशा देगरा था। और यहां दुआन दा था वो बिलकुल अकेला पढ़ गया था। उसको कोई स्पोर्ट नहीं मिली है। और जो साथ बाणच था वो कहाता मैं अंदर था वो बान निया या नेने। जो लड़ाई के गड़ा तो दर द अंदर है नेने। दिविय हिमाजल वेब टीवी के लिए गरली से रक्षपाल शर्मा की रिपोर्ट ट्रांस्पोर्ट फैसिलिटी एविलीबर, एड्मिशन उपर, सत्र प्रतिशत साधिक अंको पर पाएं आकर्शक स्कॉलर्शिप, देर ना करें, आज ही संपर करें या फिर लॉग इन करें, लिमिटेट सेट्स ओनली